नमस्कार दोस्तों, आज मैं डॉक्टर कृतिका आप से डायबेटीज के बारे में बात करूँगी डायबेटीज, मधुमे एक ऐसी बिमारी है जिससे हर साल दुनिया भर में हजारों लोग करभावित होते हैं वर्थमान समय में मधुमे के कारण 1.5 मिलियन लोगों की हर साल मौत हो जाती है आजकल हर दूसरा आदमी डायबेटीज से ग्रसित है तो डायबेटीज होता क्या है? यह एक ऐसा रोग है जिसमें रक्ट में शुगर या ग्लुकोस का इस्तर भर जाता है इसमें शरीब में इंसुलिन की मात्रा या तो कम हो जाती है या फिर उप्योग करने की शंपा कम हो जाती है खाने के बाद हमारे शरीब में ग्लुकोस भर जाता है इंसुलिन शरीब की कोशिकाव तर ग्लुकोस को ले जाने में सायक होता है तो diabetes किते प्रकार का होता है? यह तीन प्रकार का होता है. टाइप वन, टाइप टू और जेस्टेशनल diabetes. टाइप वन डाइपटीज में आपके शरीर में insulin नहीं बन पाता है. यह जादतर बच्चों और युवाओं में होती है. इसमें insulin को बनाने वाली कोशिकाएं नस्थ हो इसमें मरीज को हमेशा के लिए ही insulin लेना पड़ता है. दूसरा है टाइप टू डाइपटीज इसमें शरीर में या तो insulin की कमी होती है या उसका सही से उप्योग नहीं हो पाता है. यह किसी भी उम्र में हो सकता है. लेकिन जादतर यह चारेश वर्ष के बाद होता है. यह कारण हो सकते हैं या किन चीजों से यह बहर सकता है. टाइप टाइपटीज का कोई सटी कारण अभी तक पता नहीं चल पाया है. लेकिन कुछ बैक्टीरिया और वाइरस insulin बनाने वाली को शिकाव को खतम कर देते हैं जिससे शरी में insulin की मात्रा कम हो जाती है. टाइप टाइ की बहन को यदि डाइपटीज है तो आपको भी डाइपटीज होने का खत्रा बहर जाता है. बढ़ा हुआ बीपी, मुतापा, स्ट्रेस, और संतुलित आहार, भरती हुई उम्र, सिदेंट्री लाइफ स्टाइल भी डाइपटीज को बढ़ावा देते हैं. तो जाबाना, वजन बरना या वजन कम होना, घाव चाले जल्दी ठीकना हो पाना, ठकान लगना, तचा में खुजली होना, मूल सूपना, उल्टी, दुंदला दिखना, इंफेक्शन के लिए जादा संबेंदर शील होना. अब मदुने के लिए आप क्या क्या जाचे करा सकते ह खाली पेट मतलब फास्टिंग ग्लड शुगर अगर 126 मिलिग्राम पर डेसी लिटर से जादा हो, एच्पी एवन से 6.5% से जादा हो, ये पिछले 2-3 महिनों में आपकी डायबिटीस कितनी कंट्रोल रही है ये बताता है. दो गंटे खाने के बाद खून में यदि शुग अगर की मात्रा 200 मिलिग्राम पर डेसी लिटर से जादा हो, तो ये डायबिटीस के खत्रे को दशाते हैं. अब डायबिटीस के लिए आप क्या क्या इलाज ले सकते हैं? सबसे पहले आपको घर पर ही अपने शुगर की जांच ग्लुकोमीटर द्वारा करनी चाहिए. पाइ इंसुलिन लेना परता है. अब डायबिटीस की वज़े से कुछ कॉंप्लिकेशन भी हो सकते हैं. जैसे कि आखों की रौशनी जा सकती है, स्टोक हो सकता है, हाट अटाक हो सकता है, गुर्दा खराब हो सकता है, नसों में कमजोरी हो सकती है, पैर में सुन्तन हो सकता है, सबसे बचाप करने के लिए आपको कुछ बातों का ध्यान रखना होगा, एवं अपनी जीवन शहली में कुछ परिवर्तन करने होंगे, जैसे कि संतुलिक आहाल लें, चावल, घी, आलू ना खाए, निरंपर वययाम करें, प्रयाप्थ नींद लें, धुम्रपान ना करें, मुतापा कम करें, पनाव से दूर रहें, एवं साल में एक बार शरीर की और आखों की जांच जरूर कराएं, ब्लट प्रेशर और अपने कॉलिस्ट्रोल को नियंतरित रखें, डाइबेटीज में आपको टोटल पांच मीड लेनी चाहिए, तो ये लें, ये कुछ बजन कम क करने वाली एक्सेसाइज हैं, निरंतर ये एक्सेसाइज करें, आशा करती हूँ, आप सब डाइबेटीज जैसी भयानक बीमारी से बचने के लिए अच्छे जीवन शैली अपनाएंगे, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो, तो काइंडली लाइक और सब्सक्रा